Doormat पर काबा प्रिंट, उतावली हुई मुस्लिम भीड़, पत्थरबाजी, लगे उन्मादी नारे, पुलिस ने किया तगड़ा एक्शन। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिस्ट। उत्तर प्रदेश के Balrampur जिले से हैरान करने वाली खबर सामने आई, जहां अचानक सांप्रदायिक तनाव फैलने लगा, पत्थरबाजी हुई, उन्मादी नारे लगाए गए। दरअसल यहां एक shopping mart में doormat के ऊपर मक्का के काबा का प्रिंट होने का आरोप लगा और देखते देखते एक भीड़ हमलावर हो उठी, लेकिन पुलिस ने तगड़ा एक्शन लेते हुए भीड़ को अच्छे से समझाया। तो क्या कुछ है पूरा मामला आपको हमारी स्पेशल स्टोरी में विस्तार से बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Balrampur जिले में अचानक हड़कंप मच गया जब doormat पर काबा प्रिंट है कहकर मुस्लिम भीड़ उतावली हो गई। इतना ही नहीं, पत्थरबाजी और उन्मादी नारे लगाए गए। आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि आखिर ये काबा है क्या। भारत में सभी धर्म के लोग रहते हैं जो अपनी श्रद्धा के अनुसार अल्लाह, भगवान या फिर ईश्वर को मानते हैं और उनकी पूजा करते हैं। हर धर्म में हर चीज का एक साइंटिफिक रीजन होता है जिससे लोगों को कई तरह से मानसिक और शारीरिक रूप से फायदा होता है। जैसे पूजा करने से मन को शांति मिलती है, नमाज पढ़ने से कहा जाता है इंसान फिट रहता है। आपने यकीनन मुसलमानों की हज यात्रा के बारे में सुना होगा। ये यात्रा सऊदी अरब के मक्का में मुसलमानों द्वारा साल में एक बार जरूर की जाती है, क्योंकि ये इस्लाम की पांच बुनियाद का एक अहम हिस्सा है। काबा या खाने काबा मक्का सऊदी अरब में स्थित एक घनाकार इमारत है। इसे इस्लाम का सबसे पवित्र स्थल माना जाता है। इस्लामी परंपरा के अनुसार इस भवन को सबसे पहले इब्राहिम के समय खुद इब्राहिम ने बनाया था। ये इमारत मक्का के मस्जिद अल हरम के बीचों बीच स्थित है। कुरान और इस्लामी शरिया के अनुसार दुनिया के सारे मुसलमानों पर ये लागू है कि वो नमाज के समय काबा की ओर मुंह करके नमाज अदा करें। तो इसी मक्का के काबा को लेकर यूपी में विवाद हो गया। हालात हिंसा जैसे हो गए। पुलिस ने कार्रवाई की तो हिंसा और भड़क गई। दरअसल उत्तर प्रदेश के Balrampur जिले में शुक्रवार 12 अप्रैल 2024 को सांप्रदायिक तनाव फैल गया। यहाँ एक shopping mart में doormat के ऊपर मक्का के काबा का प्रिंट होने का आरोप लगाकर एक भीड़ हमलावर हो उठी। हालांकि पुलिस द्वारा इसे वॉल हैंगिंग बताया जा रहा है। तब भीड़ ने उत्तेजक नारेबाजी के साथ पत्थरबाजी भी की। हालांकि मुस्लिम बहुल्य उतरौली बाजार में पुलिस की सक्रियता के चलते एक बड़ी अनहोनी टल गई। पुलिस ने एक्शन लिया। अब पुलिस 50 से 60 अज्ञात हमलावरों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करके दबिश दे रही है।
सीसीटीवी फुटेज के आधार पर हमलावरों को चिन्हित करने की कोशिश की जा रही है। ये घटना Balrampur जिले के थाना क्षेत्र उतरौला की है। यहाँ के बीच बाजार में वी बाजार नाम के एक shopping mart है। इस मार्ट के मैनेजर का नाम अखिलेश जायसवाल है। 12 मार्च को शॉपिंग मॉल में मुस्लिम समुदाय के कुछ युवक आ गए। उन्होंने आरोप लगाया कि मार्ट के अंदर doormat पर काबा की तस्वीर प्रिंट करके बेची जा रही है। एक वायरल वीडियो में वो युवक मैनेजर से doormat लाने का दबाव कर रहा है। हालांकि उन्हें doormat न बेचे जाने का दबाव मिल रहा है। एक अन्य वीडियो में मुस्लिम समुदाय के इन्हीं लोगों द्वारा फोटो खींचकर पत्रकारों के ग्रुप में भेजे जाने जैसी बातें कही जा रही है। उतावली हुई मुस्लिम भीड़, पुलिस ने दी कड़ी हिदायत। मिली जानकारी के मुताबिक पहले कुछ लोग doormat का आरोप लगाकर वी बाजार पहुंचे। उन्होंने मैनेजर से बहस शुरू कर दी। माहौल भांपकर मैनेजर ने उतरौला थाना पुलिस को सूचना दी, जानकारी दी। थाने से सब इंस्पेक्टर किसलय मिश्रा अपने साथ कुछ सिपाहियों के साथ तत्काल वी बाजार पहुंच गए। संख्या बल कम होने के बावजूद उन्होंने नाराज लोगों को समझाया और मार्ट में मौजूद दर्जनों स्टाफ की सुरक्षा करते रहे। इस बीच इंस्पेक्टर उतरौला संजय दुबे भी अतिरिक्त फोर्स के साथ वहां पहुंच गए। उन्होंने भीड़ को कानून हाथ में न लेने की चेतावनी दी और अपनी समस्या की लिखित शिकायत देने की अपील की। सब इंस्पेक्टर किसलय और इंस्पेक्टर संजय दुबे की इस अपील का सकारात्मक असर भी दिखा और कुछ लोग लिखित शिकायत देने के लिए आगे आए। उन्होंने V Mart के मैनेजर डायरेक्टर के साथ साथ कुछ अन्य स्टाफ के खिलाफ तहरीर दी, शिकायत दर्ज कराई। अपने अकीदत को आहत करने की इस शिकायत पर पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली और लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की। हालांकि इस दौरान प्रशासन निश्चित होने के बजाय चौकन्ना रहा और उसकी यही सक्रियता काम भी आई। पुलिस ने की शिकायत दर्ज और ज्यादा हिंसक हुई भीड़। उतरौला थाने में शिकायत दर्ज होने के बावजूद भी हिंसा पर आमादा एक भीड़ पर पुलिस की अपील का कोई असर नहीं पड़ा। वो उत्तेजक नारेबाजी करते हुए V Mart के आगे जाम करने लगे। इसमें अल्लाह अकबर और लब्बे लब्बैक आदि नारे शामिल हैं। रास्ते को जाम करने की कोशिश की गई। पहले से सतर्क पुलिस बल फिर फौरन मौके पर जमा हुआ। संख्या बल कम होने के बावजूद पुलिस ने मोर्चा संभाला और धारा 144 लागू होने जैसी बातों से लोगों को समझाने की कोशिश की। हालांकि पुलिस की मौखिक नसीहत का भीड़ पर कोई असर नहीं पड़ा। बताया जा रहा है कि हिंसक भीड़ ने वी बाजार पर पथराव कर दिया। इस पत्थरबाजी में वी बाजार के ग्लोसाइड बोर्ड का एक हिस्सा टूट गया। बाजार में अफरा तफरी का माहौल बनने लगा। कुछ दुकानदारों ने अपने शटर गिराने शुरू कर दिए। लोगों ने सुरक्षा के मद्देनजर अपने घरों की खिड़कियां और दरवाजे बंद कर दिए। आखिरकार पुलिस ने हिंसा पर उतारू भीड़ को दौड़ाया, खदेड़ दिया। पुलिस द्वारा सख्ती दिखाए जाने के महज 10 मिनट के अंदर उपद्रवी भाग खड़े हुए और माहौल सामान्य हो गया। वहीं पुलिस ने 50 से 60 अज्ञात हमलावरों के खिलाफ आईपीसी की धारा 143, 504, 506, 188, 341, 336 और चार के साथ आपराधिक कानून अधिनियम 1932 की धारा 7 के तहत एफआईआर दर्ज कर ली है। सीसीटीवी फुटेज और अन्य सबूतों के आधार पर भीड़ में शामिल उपद्रवियों की तलाश की जा रही है। घटना के अगले दिन बाजार सामान्य तौर पर खुले और लोगों ने खरीदारी की। पुलिस बल के अतिरिक्त इलाके में पैरामिलिट्री और पीएसी के जवान तैनात कर दिए गए। लगातार बाजार में गश्त की जा रही है। फिलहाल उतरौली में हालात सामान्य बताए जा रहे हैं। मस्जिद के पास जमा भीड़, पुलिस ने भीड़ को खदेड़ा। वहीं सामने आया कि उपद्रव करने वाली भीड़ गौसिया मस्जिद के पास जमा हुई थी। गौसिया मस्जिद उतरौला बाजार के बीचों बीच बनी हुई है। यहाँ से V Mart की दूरी महज कुछ ही कदमों की है। पुलिस द्वारा हिंसा को जब काबू करने की कोशिश की गई तो भी अधिकतर उपद्रवी उस तरफ भागे थे। हिंसक भीड़ जब आगे बढ़ रही थी तब V Mart में कई महिलाएं, स्टाफ और ग्राहक भी मौजूद थे। इसके अलावा उसी जगह पर शुभम मिष्ठान भंडार भी मौजूद है। हालांकि प्रशासन की सक्रियता से ये सब सुरक्षित है। वहीं इस हिंसा के चश्मदीद और घटनास्थल पर ही शुभम मिष्ठान भंडार नाम से मिठाई की दुकान चलाने वाले अमन मोधवाल ने एक मीडिया चैनल से बात करते हुए बताया कि घटना के समय उन्होंने भीड़ को देखते हुए एहतियातन अपनी दुकान को बंद कर लिया था। अब अमन अपनी दुकान फिर से खोल चला रहे हैं। अमन ने बताया कि पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया, अगर वो सक्रियता नहीं दिखाते तो ना जाने हमारा क्या होता। वहीं जहां एक तरफ Balrampur पुलिस ने उपद्रवियों को बिना कोई नुकसान किए खदेड़ा, तो वहीं सोशल मीडिया पर भी कड़ी पहरेदारी की गई। पुलिस ने तमाम स्टाफ ने उन खबरों पर कड़ी नजर रखी जो उकसाने वाली थी, जो भ्रामक खबरें फैला रही थी। इसमें से कई लोगों को हिदायत देकर झूठी और भ्रामक खबरों को डिलीट करवाया गया। वहीं बताया जा रहा है कि जिस मकान में वी बाजार खुला है वो एक मुस्लिम का ही है। जिस स्टॉक पर भीड़ हिंसा पर उतारू हुई वो साल 2022 का बताया जा रहा है। वी बाजार ये भी पता करने की कोशिश कर रहा है कि दो साल पुराना स्टॉक अचानक ही स्टोर में कैसे आ गया। साथ ही पड़ताल इसकी भी की जा रही है कि कुछ ही देर में फोटो वीडियो वायरल करने के साथ भीड़ का जमावड़ा कैसे हो गया। फिलहाल पुलिस के संज्ञान में मामला है और पुलिस आगे की कार्रवाई में जुटी है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।